Welcome to LearnYouAndMe. इस वीडियो में मैं आपको Excel में फ़िल्टर अप्लाई करने का shortcut key बताऊंगा। जनरली आप क्या करते हो, फ़िल्टर अप्लाई करने के लिए उस सेल, उस टेबल के किसी भी सेल को सिलेक्ट करते हो, बाद में आप डाटा टैब में जाते हो, बाद में फ़िल्टर को क्लिक करते हो, ठीक है। तो देखिए फ़िल्टर के बटन आ गए हैं, आप किसी भी कॉलम को फ़िल्टर, कोई भी वैल्यू फ़िल्टर कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है। फ़िल्टर हटाने के लिए आप डेटा में जाते हैं, एक क्लियर पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं shortcut key बताने वाला हूँ। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, इसको हटा देता हूँ, ठीक है। अभी shortcut key अप्लाई करने के लिए आपका जो सेल होना चाहिए उस टेबल के अंदर किसी भी सेल पर रहना चाहिए, ठीक है। मैं कहीं पे भी क्लिक कर देता हूँ उस टेबल के अंदर। उसके बाद मैं control shift L, control plus shift L दबाता हूँ, ठीक है। देखिए ये फिल्टर का बटन आ गया। उसको देखिए सबको फिल्टर करना तो अल्ट दबा के रखता हूँ, उसको डाउन एरो बटन प्रेस कर, उसको तो अल्ट को छोड़ देता हूँ मैं, ठीक है। नेविगेट करने के लिए अल्ट को छोड़ देता हूँ। मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, शॉप में किसी वैल्यू को फिल्टर करना है कोई कॉलम में तो अल्ट दबाइए और अल्ट दबाइए और डाउन बटन दबाइए, ठीक है। उसके बाद आप अल्ट को छोड़ दीजिए अल्ट को। उसके बाद आप नेविगेट करने के लिए डाउन बटन और अप बटन का यूज़ कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के लिए सिलेक्ट डीसिलेक्ट करने के लिए आप स्पेस का यूज़ कर सकते हैं, ठीक। अभी मेरे को ये फिल्टर हटाना है पूरे टेबल में से, मैं फिर से CTRL+SHIFT+L दबा दूंगा, फिर से CTRL+SHIFT+L दबा दिया तो देखिए फिल्टर का ड्रॉप डाउन बटन आ गया। आइटम में फिल्टर करना है तो अल्ट और डाउन बटन दबाया मैंने, ठीक है। उसको नेविगेट करने के लिए मैं केवल डाउन बटन दबाऊंगा, डाउन बटन और अप बटन, ठीक है। सिलेक्ट करने के लिए जैसे कि आई फोर को डिसलेक्ट करना है मेरे को तो मैं स्पेस दबा दूंगा, देखिए स्पेस दबा दिया, डाउन डाउन आ रहा हूँ डाउन बटन से, और इस हटाने के लिए उसको टिक हटाने के लिए मैं स्पेस दबा रहा हूँ, फिर से लाने के लिए फिर से स्पेस दबा दूंगा, आप आने के लिए अप बटन दबा दिया, स्पेस दबा दिया, ठीक है, ओके कर दिया। फिर से हटाना तो फिर से हटा दिया, CTRL+SHIFT+L, देखिए CTRL+SHIFT+L आपका दोनों ही काम कर रहा है, ठीक है। फिल्टर को ला रहा है, फिल्टर को रिमूव कर रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप बिना माउस का यूज़ किए किसी टेबल में आप फिल्टर को अप्लाई कर सकते हैं।
आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट इनमें से कम से कम कोई एक चीज़ ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।